Welcome dear viewers the channel Fort Jobs. अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। व्यूअर्स, अगर आप लोगों ने ओवरऑल पाकिस्तान से पाकिस्तान एयरफोर्स में एयरमैन में एरोट्रेड पीएफ इंडिया सिक्योरिटी एमटीडी या स्पोर्ट्स में जिस भी पोस्ट का कंप्यूटर पर टेस्ट देना है तो ये वीडियो आपके लिए हद से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में वर्बल इंटेलिजेंस के एक्सपीरियंस रिपीटेड क्वेश्चन ही इस वीडियो में फुल तफसील के साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो इससे पहले की गई upload video experience repeated question वाली अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन वीडियोस का लिंक मौजूद है। हर टॉपिक पर रिपीटेड एक्सपीरियंस वाली वीडियो आप लोगों को मिल जाएंगी, उनको देखो और अपनी तैयारी में इजाफा करो। तो इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। Question number one, what will come next in the following series. तो ये सीरीज का क्वेश्चन है बीस, पच्चीस, तेईस, अट्ठाईस, उनतीस, चौंतीस। इसका जवाब उन्होंने बत्तीस बताया हुआ है, लेकिन हमें रट्टा हरगज नहीं लगाना। हम हर क्वेश्चन का कंसेप्ट सीखेंगे। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हर क्वेश्चन का कंसेप्ट सीखा करें ताकि इस रिलेटेड या इससे मिलता जुलता या इनसे आगे पीछे करके क्वेश्चन आ जाए तो आप आसानी से हल कर सको। तो इस क्वेश्चन को दो तरीकों से हल कर सकते हैं, दोनों तरीके ही आप लोगों को बताने लगा हूँ। पहला तरीका तो यह कि देखें बीस और पच्चीस में डिफरेंस कितना है, पाँच का, यानी बीस में अगर पाँच को जमा किया जाए तो ये पच्चीस बनता है। तो आगे क्या हो रहा है, पच्चीस में अगर दो को तफरीक किया जाए तो ये तेईस बनता है। ये इसमें क्या हो रहा है कि पहले पाँच जमा हो रहा है, आगे दो माइनस हो रहा है, तफरीक हो रहा है, पाँच जमा हो रहा है, दो तफरीक हो रहा है। तो तेईस में अगर पाँच को जमा करें तो अट्ठाईस बनता है, तो अट्ठाईस में दो को माइनस करें तो छब्बीस बनता है, छब्बीस में पाँच को जमा करें तो इकतीस बनता है, इकतीस में दो को तफरीक करें उनतीस, उनतीस में क्या होगा, उनतीस में अगर पाँच को जमा करें तो चौंतीस, चौंतीस में आप लोगों को पता चल गया कि दो तफरीक करेंगे जवाब हमारा बत्तीस आ गया। तो दूसरा तरीका यह है कि इसमें ये डबल सीरीज है, यानी इस डबल सीरीज इस तरह के बीस और तेईस, आगे देखें तेईस और छब्बीस, छब्बीस से आगे उनतीस, उनतीस से आगे जवाब का लिंक है। यानी बीस और तेईस में कितना डिफरेंस है, बीस और तेईस में कितना डिफरेंस है, तीन का, तीन और आगे देखें तेईस और छब्बीस में भी तीन का, तेईस, छब्बीस और उनतीस में भी तीन का, यानी तीन इसमें जमा हो रहा है। तो उनतीस में अगर तीन को जमा करेंगे कितना आएगा, तीन, उनतीस में तीन जमा करें तो बत्तीस आता है। यानी मतलब कि डबल सीरीज, दूसरी सीरीज यह है पच्चीस अट्ठाईस, पच्चीस और अट्ठाईस में कितना डिफरेंस है, तीन का, अट्ठाईस और इकतीस में भी तीन का, इकतीस और चौंतीस में भी तीन का, यानी दोनों में दो, डबल सीरीज है, दोनों में तीन तीन जमा हो रहा है। और दूसरा तरीका भी आप लोगों को बता दिया, यानी दो तरीके इस, इस, ये इस क्वेश्चन को हम हल कर सकते हैं। उम्मीद है कि इस क्वेश्चन की आप लोगों को समझ आई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है what will come next in the following series, ये भी सीरीज का क्वेश्चन है। सत्रह, पैंतीस, बहत्तर, एक सौ सैंतालीस, आगे दो सौ अठानवे उन्होंने जवाब बताया हुआ है, लेकिन दो सौ अठानवे जवाब ये कैसे आया ये हमें पता होना चाहिए। देखें सत्रह और पैंतीस, ये उन्होंने क्या किया कि सत्रह दूना, सत्रह दूना चौंतीस होता है और एक उसमें सत्रह दूना यानी दो से उन्होंने क्या किया, दो से ज़रब किया, दो से ज़रब किया तो चौंतीस बनता है, चौंतीस में एक जमा कर दिया, दो से ज़रब किया, सत्रह, सत्रह को, सेवनटीन को दो से ज़रब किया तो पैंतीस, चौंतीस बन गया, चौंतीस में एक को जमा किया तो क्या हो गया, पैंतीस बन गया। आगे भी क्या हो गया, पैंतीस को दो से ज़रब किया गया, पैंतीस को दो से ज़रब किया गया तो पैंतीस दूना सत्तर होता है। आगे उन्होंने क्या किया कि पहले एक जमा किया था, बाद में उन्होंने दो जमा कर दिया, बाद में उन्होंने दो जमा कर दिया तो बहत्तर बना दिया। यानी ऊपर क्या हो रहा है, पहले तो ज़रब हो रहा है, ज़रब दो से ही हो रहा है, लेकिन जो जमा हो वो तरतीब से हो रहा है, पहले एक जमा हुआ फिर दो। आगे देखें बहत्तर को अगर दो से ज़रब करें, बहत्तर को अगर दो से ज़रब करें तो एक सौ चवालीस आता है, तो एक सौ चौतालीस में अगर आगे क्या होगा, तीन जमा होगा, एक सौ चालीस में तीन को जमा करेंगे एक सौ सैंतालीस बनता है। तो आगे क्या होगा, आगे चार जमा होगा, यानी ज़रब दो से ही हो रहा है, लेकिन क्या जमा, जमा तरतीब से हो रहा है, जमा पहले एक हुआ, फिर दो, फिर तीन, आगे चार जमा होगा। तो यानी देखें एक सौ सैंतालीस को क्या होगा, एक सौ सैंतालीस को दो से ही ज़रब करना है, सात दूना चौदह, चार एक असल, चार आठ एक नौ, दो एकम दो, यानी दो सौ चौरानवे। तो दो सौ चौरानवे को चार जमा करेंगे तो कितना आएगा, दो सौ अट्ठानवे। उम्मीद है कि आप लोगों को इस क्वेश्चन की समझ आई होगी कि दो जमा, दो से ज़रब किया जा रहा है, सभी को दो से ज़रब किया जा रहा है और तरतीब से जमा, पहले एक जमा, फिर दो, फिर तीन, फिर चार। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है wag is to dullard as idiots is to. तो इसका राइट आंसर वो बनता है क्लेवर। ये क्लेवर कैसे आया, तो देखें जो वैग है इसका मतलब है हिला हुआ, मतलब है कि हिला हुआ या पागल समझ लो या मजनू, इस तरह मतलब है वैग का मतलब बनता है। तो वैग्स का जो तल्लक है वह डोलड के साथ, तो डोलड का मतलब भी यही है बेवकूफ़। तो उन्होंने मतलब एक, अ, दोनों, अ, दोनों सेम ही मैच कर रहे हैं, यानी, अ, वैग का मतलब भी बेवकूफ़, हिला हुआ, मजनू, तो, अ, डोलड का मतलब यही बेवकूफ़ है। तो इसी तरह का हमें आगे कनेक्शन बताना है इडियट्स का। तो इडियट्स का भी आप लोगों को पता ही है, तो क्लेवर का भी आप लोगों को पता ही है, तो क्लेवर इस, इस तरह क्लेवर आता है इसका जवाब। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है राइट द करेक्ट आंसर। तो ये भी सीरीज़ का क्वेश्चन है, देखें, अ, अ, सत्रह, तेईस, तीस, अठतीस, आगे सैंतालीस इसका जवाब उन्होंने बताया हुआ है, लेकिन ये सैंतालीस जवाब कैसे आया इसका हमें कंसेप्ट सीखना होगा। देखें सत्रह और तेईस में डिफरेंस देखें, सत्रह और तेईस में डिफरेंस छः का आ रहा है, तो तेईस और तीस में डिफरेंस कितना है, तेईस और तीस, अ, तेईस में दूसरा, तेईस और तीस में डिफरेंस सात का है, तो तीस और अठतीस में डिफरेंस कितना होगा, आप लोगों को समझ आ रही होगी कि क्या चल रही है सीरीज, मतलब है कि छः से शुरू हुई, छः सात फिर आगे आठ, यानी तीस में आठ को जमा किया तो अठ-, अठतीस बनता है। तो आगे आप लोगों को पता चल गया होगा कि अठतीस में अगर नौ को जमा करेंगे तो सैंतालीस ही बनता है, अ, अठतीस में अगर नौ को जमा करें तो सैंतालीस हमारा जवाब आ गया। उम्मीद है कि इस क्वेश्चन की आप लोगों को समझ आई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which voice provide the answer. ये देखें ये भी मतलब एक सीरीज टाइप ही क्वेश्चन है, इसका जवाब उन्होंने आठ बताया हुआ है, लेकिन आठ जवाब कैसे आता है इसका हम कंसेप्ट सीखेंगे। देखें तीन को अगर पंद्रह से ज़रब किया जाए, तीन को, तीन को पंद्रह से ज़रब किया जाए जवाब पाँच आता है, चार को चौबीस ज़रब किया तो जवाब छः आता है, पाँच को पैंतीस ज़रब किया तो जवाब सात आता है, तो छः को अड़तालीस ज़रब करेंगे तो जवाब आठ आता है। लेकिन आठ कैसे आता है, देखें इसमें उन्होंने ये किया हुआ है कि तीन पाँचा तीन पाँचा पंद्रह, तीन पाँचा यानी पाँच से ज़रब हो रहा है तो उन्होंने आगे पाँच उसका जवाब लिख दिया। इसी तरह क्या किया, चार छीका चौबीस, तो मतलब चार छीका यानी छः चार को छः किया जा रहा है तो छः उन्होंने आगे लिख दिया। उम्मीद है कि आप लोगों को इस क्वेश्चन की समझ आ गई होगी कि पाँच सात पैंतीस यानी पाँच को सात से ज़रब किया तो सात ही उसका जवाब उन्होंने बना, बना दिया। इसी तरह, अ, छः आठ अड़तालीस बना है तो इसका जवाब उन्होंने आठ बताया हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है विच इज़ डिफरेंट. तो हमें इसमें बताना है कि इसमें डिफरेंट क्या है। इसमें उन्होंने फुटबॉल डिफरेंट बताया हुआ है, लेकिन हमें इसका कंसेप्ट पता होना चाहिए कि हॉकी भी गेम है, फुटबॉल, क्रिकेट, टेनिस, टेनिस, लेकिन ये फुटबॉल कैसे बाकियों से डिफरेंट है। वो इस इस लिहाज से बाकियों से डिफरेंट है कि हॉकी मतलब है कि हॉकी, क्रिकेट और टेनिस, इस देखें इसमें जो मतलब बॉल यूज़ होती है वो छोटी बॉल यूज़ होती है, यानी इसमें ये समझ लो कि बॉल यूज़ होती है, लेकिन जो फुटबॉल है इसमें मतलब है कि बड़ा मतलब फुटबॉल होता है, तो इस लिहाज से ये बाकियों से डिफरेंट है फुटबॉल।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें भी हमें बताना है कि एक बाकी से डिफरेंट है, तो वो कौन सा देखें, डॉग, कैट, लाइन, किटन। तो देखें मतलब एक डॉग कुत्ता, कैट बिल्ली, लाइन शेर और किटन मतलब मतलब कि बिल्ली के बच्चे को किटन बोलते हैं। तो मतलब कि बाकी सारे क्या है, मतलब बाकी सारे बड़े जानवर हैं, लेकिन उसके बिल्ली के बच्चे को यानी जो छोटा बच्चा है उसको हम किटन मतलब इसलिए ये बाकियों से डिफरेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, fly is to aeroplane as sail is to. तो इसका जवाब तो शिप आता है, लेकिन शिप कैसे आता है, वो इस तरह आता है कि देखें फ्लाई, एरोप्लेन फ्लाई करता है, आप लोगों को पता ही है। तो सेल, सेल क्या करता है, मतलब शिप, यानी शिप का मतलब होता है कश, कश्ती, सेल जो होता है वो कश्ती को चलाता है, यानी बादबान कश्ती को चलाने वाला कश्ती, तो ये समझ लो इस लिहाज से सेल का तल्लुक शिप के साथ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which is different, इसमें भी हमें बताना है डिफरेंस। इस्लामाबाद उन्होंने डिफरेंट बताया हुआ है, लेकिन इस्लामाबाद कैसे आता है, वो इस तरह आता है कि देखें लाहौर पंजाब का कैपिटल है, कराची सिंध का कैपिटल है, क्वेटा पेशावर का कैपिटल, क्वेटा पेशावर का कैपिटल है, सॉरी क्वेटा बलूचिस्तान का कैपिटल है, पेशावर के पी के यानी खैबर पख्तूनख्वा का कैपिटल है। तो इस्लामाबाद कोई भी मतलब एक दूसरा समझ लो ये पाकिस्तान का कैपिटल है। तो देखें बाकी पाकिस्तान के शहरों के कैपिटल है, बाकी सारे पाकिस्तान के शहरों के कैपिटल है, लेकिन जो इस्लामाबाद ये कंट्री का कैपिटल है। ये आप लोगों को इस इस लिहाज से जो इस्लामाबाद बाकियों से डिफरेंट है, यानी बाकी जो सारे शहर हैं ये पाकिस्तान के ही हैं, लेकिन पाकिस्तान के शहरों के कैपिटल हैं, लाहौर, कराची, क्वेटा, पेशावर। लेकिन जो इस्लामाबाद है ये पाकिस्तान का कैपिटल है, यानी कंट्री का, मुल्क का कैपिटल, इसलिए बाकियों से डिफरेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को समझना आप लोगों ने, what will come next in the following, ये भी सीरीज टाइप ही क्वेश्चन है कि देखें चौंसठ दो चौहत्तर तीन चौरानवे आगे कौन सा जवाब आएगा। देखें इस तरह क्वेश्चन को आप लोगों ने जल्दबाजी में गलत नहीं कर देना, ये डबल सीरीज समझकर गलत नहीं कर देना, क्योंकि कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं वो डबल सीरीज नहीं होते। ये भी आप लोग देख रहे होंगे डबल सीरीज मतलब है कि आपको लग रहा होगा, लेकिन डबल सीरीज ये क्वेश्चन नहीं है। यानी चौंसठ चौहत्तर कितना डिफरेंस है, दस का, चौहत्तर और चौरानवे में बीस का डिफरेंस है। तो आगे ऑप्शन में देखें पाँच चार इतना तो डिफरेंस मतलब जवाब हमारा आता ही नहीं है। लिहाजा ये क्या है कि इसमें और तकनीक यूज़ की गई है, वो क्या है कि छः में छः में अगर दो को तफरीक करें तो यह जवाब दो आता है, सात में अगर चार को तफरीक करें तो जवाब तीन आता है, नौ में अगर पाँच को तफरीक करेंगे तो हमारा जवाब आ जाएगा पाँच, हमारा राइट आंसर बनता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है what digit is missing in the last number. यहाँ पे मतलब है कि देखें जितना क्वेश्चन मतलब है कि लेंथी होगा, जितना क्वेश्चन मतलब है जिसमें हिस्से ज़्यादा होंगे, मुश्किल देखने में लग रहा होगा, उतना ही वो क्वेश्चन आसान होता है। देखें ये जो यहाँ पे मतलब है कि तिरसठ के साथ उन्होंने सवाल निशान बताया, यहाँ पे हमें बताना है कि कौन सा हिस्सा आएगा, दो आएगा, तीन, छः, पाँच या सात। तो देखें इसमें उन्होंने क्या किया है, इसमें कोई मतलब है कि चीज़ें जमा नफ़ी तफरीक ज़रब इस, इस तरह कोई सिस्टम ही नहीं है। इसमें उन्होंने क्या ये किया हुआ है कि देखें अगर देखें ये चौंतीस, आठ आठ को छोड़ दें, चौंतीस, आगे देखें अठतीस, आगे देखें छत्तीस, आगे देखें, आगे मतलब है कि यहाँ पे आप लोगों का अंदाज़ा हो चुका होगा कि इसका जवाब क्या आना चाहिए। यानी उन्होंने एक ही मतलब है कि तीस से चालीस के दरमियान उन्होंने हिस्से मतलब है कि लिखे हुए हैं। तो चौंतीस, अठतीस, छत्तीस, तो इस लाइन में बत्तीस मतलब अगर होगा तो आ, मतलब है कि ये सीरीज सीधी हो जाएगी। तो तीन के साथ क्या आता है, दो आता है, बत्तीस, बत्तीस फिर छत्तीस, फिर बत्तीस, छत्तीस, अठतीस, चौंतीस, यानी मतलब कि तीस और चालीस के दरमियान में उन्होंने ये गैप छोड़ा हुआ था। उम्मीद है कि इस क्वेश्चन की आप लोगों को समझ आई होगी। जितना क्वेश्चन मुश्किल लग रहा था उतना ही वो ईजी होता है। तो इसका राइट आंसर आता है टू।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप लोगों ने समझना है कि लिखा हुआ है इफ़, थोड़ा सा धुंधले क्वेश्चन है लेकिन आप लोगों को मैं सही तरह समझाने की कोशिश करूंगा। देखें क्वेश्चन है कि if second of the following number is added to the shortest number and divide by the third number then answer will be. यानी सबसे पहले आप लोगों ने ये समझना है कि जो तीन नंबर हैं ये क्या है, ये पहला नंबर है, ये दूसरा नंबर है और ये तीसरा नंबर है। तो इस क्वेश्चन में ये कह रहे हैं कि if second of the following number, यानी जो आपके पास सेकंड नंबर है, अ, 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 जो आप लोग के पास सेकंड नंबर है is added to the shortest number, यानी जो आप लोगों के पास सेकंड नंबर पे नंबर है उसको शॉर्टेस्ट यानी छोटे नंबर के साथ क्या कर दो, ऐड कर दो यानी जमा कर दो। सिंपल कह रहे हैं कि अगर आपके पास जो आपके पास सेकंड नंबर है, अ, उसमें, उसमें जमा कर दो शॉर्टेस्ट नंबर को यानी छोटे नंबर को। तो हमारे पास जो सेकंड नंबर पे है वो है चौदह, तो छोटा हमारे पास कौन सा है, दो है। तो हम क्या करेंगे, चौदह में दो को ऐड कर देंगे, चौदह में दो को ऐड किया तो आप लोगों को पता है सोलह इसका जवाब आता है। तो आगे क्या कह रहे हैं, and divide by the third number then answer will be, यानी आगे क्या करो, आगे आप डिवाइड यानी तकसीम कर दो थर्ड नंबर के साथ, तो आप लोगों का जवाब आ जाएगा। तो पहले हमारा जवाब कितना आया था, सोलह, सोलह में, अ, सोलह को हम चार से करेंगे, यहाँ पे डिवाइड कर रहे हैं तो चार से डिवाइड यानी तकसीम करेंगे, चार एकम चार, चार चौका सोलह, तो इसका जवाब कितना आता है, चार आता है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को इस क्वेश्चन की समझ आएगी। सिंपल इसमें कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि सेकंड नंबर को ऐड करो शॉर्टेस्ट नंबर के साथ, और आगे ब-, अ, से-, सेकंड नंबर चौदह है तो शॉर्टेस्ट नंबर दो है, इसको हमें ऐड कर दिया, सोलह जवाब आ गया। आगे कह रहे हैं divide by third number, third number हमारे पास चार है तो चार से हम तकसीम करेंगे तो हमारा जवाब आ जाएगा चार। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which one is different from the rest. इस क्वेश्चन में हमें ये बताना है कि इन, अ, मतलब पांच ऑप्शन, ऑप्शन में से एक बाकी से डिफरेंट है, बाकी से मुख्तलिफ है, तो वो कौन सा देखें। नीचे से शुरू करते हैं कि A D, A B C D, यानी ए बी सी डी यानी दो का डिफरेंस है। आगे देखिए M M N O P यानी इसमें भी दो का डिफरेंस है। आगे देखें, अ, I L, इसमें भी दो का डिफरेंस है, ई एच इसमें भी दो का डिफरेंस है। लेकिन देखें क्यू एस, इसमें Q R S, Q R S यानी इसमें ए का डिफरेंस है आर का, तो लिहाजा बाकियों में सभी का, बाकी की बात, बात करें दो का डिफरेंस है, इसमें ए का डिफरेंस, यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ये बाकियों से डिफरेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप लोगों ने समझना है कि in class of sixty male and thirty five female students eighty percent class failed in chemistry and thirty percent in English, then which answer will be, ये, which, uh, one is true. यानी इस क्वेश्चन में यह कह रहे हैं कि वो एक कह रहे हैं कि एक क्लास है जिसमें साठ लड़के हैं और पैंतीस लड़कियां हैं। आगे क्या कह रहे हैं, आगे कह रहे हैं कि, अ, जो, अ, साठ मेल हैं और पैंतीस फीमेल स्टूडेंट्स हैं, और उनमें से अगर बात करें तो अस्सी परसेंट केमिस्ट्री में फेल हो गई हैं और थर्टी परसेंट इंग्लिश में फेल हो गई हैं। तो नीचे ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें बताओ कौन सा ऑप्शन ठीक है। देखें पहला ऑप्शन है, अ, ओनली मेल आर फेल्ड, तो ये गलत हो जाएगा क्योंकि वो स-, बिल्कुल ज़ा-, साम-, ज़ाहिरी तौर पर कह रहे हैं कि साठ मेल और फीमेल में से अ-, अस्सी परसेंट केमिस्ट्री में और तीस इंग्लिश में, यानी ओनली मेल तो फेल नहीं हुआ, यानी लड़कियां भी साथ फेल हुई हैं। बी ऑप्शन को देखें, no, no male are failed, तो ये भी गलत है, मेल फेल, फेल हुए हैं, ये तो सच है, दोनों मतलब है कि फेल तो हुए हैं। अ, नंबर थर्ड पे कह रहे हैं कि सी ऑप्शन, मतलब देखें both male and female students are failed, ये बात सच है। आगे देखें डी में ओनली फीमेल फेल्ड, ये भी गलत है। देखें ये इस ये क्वेश्चन कोई हल करने वाला क्वेश्चन नहीं है, ये कॉमन सेंस का सिर्फ आपकी जहानत चेक करने के लिए ये क्वेश्चन इस तरह घुमा फिरा के पूछा गया। उन्होंने ये तो बताया नहीं हुआ उन्होंने उन्होंने बताया नहीं कि फीमेल मतलब कि कितनी फेल हुई हैं या मेल कितने फेल हुए। उन्होंने सिंपल बता दिया कि साठ मेल हैं, साठ लड़के और पैंतीस फीमेल स्टूडेंट्स हैं, जिनमें से अस्सी परसेंट केमिस्ट्री में फेल हुई और तीस परसेंट इंग्लिश में। उन्होंने ये तो बताया नहीं है कि कितनी मेल फेल हुई कितनी फीमेल। तो ये क्वेश्चन हल करने वाला नहीं है, इसका जवाब ये आता है यानी दोनों फेल हुए हैं, बात मेल और फीमेल स्टूडेंट्स are fail, यानी दोनों केमिस्ट्री में फेल हुए हैं और दोनों ही इंग्लिश में फेल हुए हैं। उम्मीद है कि इस क्वेश्चन का आप लोगों को समझ आई होगी। तो ये थी आज की वीडियो, नेक्स्ट वीडियो तक।